हेलो एब्रिवान वेलकम टू माई चैनल अकांचा ब्यूटी आप सबका स्वागत है में चैनल में इस आज की जो वीडियो है वह हेर केर वीडियो होने वाली है जी हां तो आज की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो कि कौन-कौन से मिस्टेक्स हैं जो आपको नहीं करने स्पेसली हेर वाश करने टाइम ताकि आपके बाल जो हैं हिल्दी बने रहे हैं साइनी बने रहे हैं और डार्थ ब्लैक बने रहे हैं तो अगर आप इंट्रेसेट हैं इस वीडियो को देखने के लिए तो इस वीडियो को लाश तक देख अपनी बालों को प्रोटेक्ट करने के लिए हैं तो हम लोग बालों की चेर अच्छी तरिके से करते हैं इसा हमारे किसी भी मिस्टेक्स वग्एरा की वज़े से बहुत सब्सक्राइब बहुत भार होता है की में कमजोड और ज्टेशने लगते हैं रफ हो जाते हैं, उनमें शाइन नहीं रहती हैं ऐसी बहुत सारी चीजे होने लग जाती हैं तो उसी में से आज 5 बालों से धोना जाहा बनाने के लिए बालों का जो भी नीचे का पार शरागा जाद हों कि उसले जादा लगाता हैं Osman Anandia जो नीचे के एरिया है वहां पर जादा नमी नहीं पहुँच पाती तो इसे उन में नमी की कमी होती और जाग बनाने के लिए नीचे में ज़यादा जढ़ा बनाते हैं उससे बालों के नीचे अरिया है यह ब्लफ हो जाता है और बालों में ज़यादा शैम्पू लगाने की वजे से यह भी होता है कि हम अपने स्केलप पर धेन नहीं कोई आप कि विए पपाता जिससे कि कुछ आप कासा तरह सकेल्प नाथ से नीचे में होती हैं तो नीचे से नीचे से होकर वाश नहीं होती है हमेशा अपने scalp पे आप कह सकते हैं अपने फिंगर टिप से सर्कूरर मोशन में सैंपूस को अपलाई करिए तक कि जो सैंपू है वो आपके पूरे बालो में scalp में जा सके और अच्छे से सफाई कर सके तो यह पहली मिस्टेक है कि आपको कभी भी अपने बालों के बॉटम में नहीं लगाने ज्यादा शैंपू उपर में scalp पे ज्यादा लगाना है नेक्स मिस्टेक है क्योंकि अभी ठंड आ रही है तो बहुत साही लेडिस वह गर्म पानी से पने बालों को वाश करती हैं जी हां वार्म वाटर से तो यह आपको नहीं करना है कितनी थंडे पानी से अब दोएंगे वह उतना श्राइन करेगा बट जैसा कि विंटर से तो मैं जानती हूं कि बहुत सारी लोग नहीं दो पाएंगे बहुत थंडे पानी से अपने बालों को तो आप जो पानी उसे गुन-गुना कर सकते हैं यानि कि लेक वार्म कर सकते हैं और करेंग और आपने अपने हीर structure का मरश सकते हैं इसे क्या हो कि आपके बालों में जो भी गंड की वह घाएब और डुप कर दो तो छाशा जाए इसा जाए जैए ति Az Sci नियाल कर एंगर दवान तो या में कर दिच नियाल्मंट निया प्लंट है कि और दोने नहीं को लगए को थो जब हो इंगर नहीं ने पहलिए तो इस और आपने बेशी ड्सकाम कि आपने lep तो आप आपने या फिर इंगर आपको प्रसी जब एक प्लंट सकत्त asyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasyasy आपफार से बटम लाइन है यहां से लगा सकते हैं कंडिशनर को हमेशा ही आप अपने बालों के इतने चार उंगली के नीचे से ही आपको अप्लाई करना होता है वरना आपके बाल जो है वह बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे तो चिप चिप लगेंगे और शैंपू करने कोई फायदा नहीं होगा तो कंडिशनर को कभी भी अपने स्केल्प में अप्लाई मत करिए हमेशा अपने बालों के बॉटम एरिया में या फिर जो भी आपके बाल है वहां पर अप्लाई करिए स्केल्प वाले अरिया में मत करिए नेक्स्ट और लास्स मिस्टेक है वो यह है कि बालों को रगड कर या तो आपको यह बिल्कुल भी नहीं करना है, बालों को सुखाने के बहुत सारी तरीके हैं, सबसे अच्छा तरीका तो यह ही है कि सबसे पहले एक टॉय या फिर कोई भी कॉटन का कपड़ा लेकर पहले अपने हाथों से दबा दबा कर बालों से जो भी एक्स्ट्रा पानी है व यह बिल्कुल नय्चुल चुखाएं यह ज्यादा अच्छा होता है, वालों को भी नैचुल होग हाएं तो बहुत अच्छा रहा रहेगा और साथ में आपके बालों की जो भी गोगए वी वगए वो जाबा अच्छा से होगी तो कभी भी एपने बालों को रगड़ का या नियुक्ति झूप वाई अ और काक्रेदान से पर पठकेस् होगा तो यह मिस्टीक थी। जो texture वो improve होगा और आपके बाल बिल्कुल shiny और आप कहा सकते हैं कि dark black बने रहेंगे in case अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो जरूर चैनल को subscribe करिएगा और वीडियो को like करिएगा मिलते हैं में next वीडियो में तब तक के लिए